बिस्मिल्लाहिर रह्मारालरहीम स्सलाम आलेकुम वेलकम टो माय यूटूब चैनल जहरान बीचसल देव श्टोडेन आज करने इस वेडू में हम बीचसल के एडमिशन के बारे में डीटेल से blow करेंगे हम डिस्कुम करेंगे कि BSN के admission delay क्यों हो रही है इसके लावा इसके main reason क्या है और सबसे end पे हम discuss करेंगे कि कौन से government institute है जिसमें BSN के admission स्टार्ट हो चुकी है तो वेड़ू को end तक देखिएगा वेड़ू शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे new है तो मेरा चैनल जरूर सबस्क्राइब कर देजिए अब हम अपने वेड़ू शुरू करते है Dear student जैसा कि मैंने अपने पिछली वेड़ू में आप से discuss किया था कि BSN के admission open होने का notification आ चुका है लेकिन one week या two week तक advertisement आने में लगीगी लेकिन अभी तक कोई भी advertisement नहीं आई इसके 11 नुवंबर का महिना शुरू हो चुका है तो BSN के admission डिले होने की जो main reason है वो इस वेड़ू में मैं आप से discuss करूँगा कोशिश करूँगा कि आपके जो तमाम questions है वो clear कर सकूँ पस्ट आप all students पूछते है कि आगर notification आ गिया है तो advertisement अभी तक आ जानी चाहिए तो क्या अब हमें किसी भी government nursing institute से prospectus मिल सकते है students अभी आपको किसी भी government institute से कोई भी prospectus नहीं मिलेगा इसके लिए आपको wait करना पड़ेगा अब हम में वज़ा discuss कर लेते हैं परस्ट आप all day student जिन student के कापी अच्छे marks होते है जिनके chances होते है कि उनका MBBS में admission हो जाएगा वो फिर भी BSN में admission ले लेते हैं या किसी और BS program में admission ले लेते हैं तो जब उनका MBBS में admission हो जाता है तो उनको BSN या कोई और BS program चोड़ कर जाना पड़ता है तो BSN का ये rule है कि अगर कोई student BSN में admission ले लेता है लेकिन उसका MBBS में admission के chances होते है या इसका waiting list में नाम होता है तो उनका waiting list में नाम आ जाता है तो वो वहाँ चला जाता है तो BSN के एक seat जाय हो जाती है तो इस तरह हर साल कई seat जाय हो जाती है तो जो इंतिजामिया है उसके यही कोशिश होती है कि तकरीबन तमाम जो BS program या MBBS के बाद ही BSN के admission दी जाई ताकि student के जो seat है वो secure हो सके कि उनके MBBS वो वहाँ BS program है जिसमें आपको scholarship दी जाती है तो इस तरह जो student deserve करता है उसके scholarship जाय हो जाती है जो इसके दूसरी मेन वज़ा सामने आई है वो यह है कि हर जगा अब diploma nursing के जगा BSN करवाई जा रही है तो जिसके वज़ा से faculty के शदीद कमी है ताकि अच्छा educator stop लाए जाए इसलिए कोशिश की जा रही है अल्दो ये कमी पूरी हो जाएगी लेकिन जो procedure है कापी time consuming है तो बहुत time लग सकता है students BSN के seats आईगी जरूर आईगी लेकिन delay हो सकती है लेकिन chances ही है कि maximum November के end में आ जाईगी बहुत सारे student ऐसे है कि वो मुझसे specific DHQ या specific hospital का नाम पूचते है वो पूचते है कि क्या उसमें admission शुरू हो चुके है prospectus मिल रहे है student ये बात आप clear कर ले कि अभी तक किसी भी government institute में BSN के admission स्टार्ट नहीं हो रही पंजाब में अभी तक BSN के admission कई भी स्टार्ट नहीं हुई dear student मेरे आपसे ये request है कि मेरा वेडियो डिटेल से सुना करे ताकि आपको तमाम बात अच्छे से clear हो सके उमीद करता हूँ आपको वेडियो अच्छे लगी होगी अगर अच्छे लगी है तो लाइक कर दे और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते है किसे नई वेडियो में तब तक के लिए अल्लाह पेस